देखो chapter number twelve surface areas and volumes, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। अब इसमें अलग अलग टॉपिक है, अलग अलग फिगर है। जो क्वेश्चन आएगा उससे पहले उसकी डिटेल बता दूंगा, उसके फॉर्मूले लिखवा दूंगा, फिर क्वेश्चन करवा दूंगा। एक साथ करेंगे तो जब क्वेश्चन आएगा तो थोड़ा डाउट हो सकता है, होना नहीं चाहिए। तो जैसे जैसे क्वेश्चन आगे चलेंगे एक एक क्वेश्चन के टॉपिक और उसके फॉर्मूले बता देता हूँ। जैसे first question, direct first question पर आओ, सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। फॉर्मूले याद रहेंगे तो क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, और क्वेश्चन समझ में आएगा तो क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, पहला है हमारे पास क्वेश्चन घन और घनाभ वाला। पहला क्वेश्चन घन और घनाभ वाला है। तो घन क्या होता है, घनाभ क्या होता है? देखो इंग्लिश में क्यूब, ये हो गया क्यूब जिसको बोलते हैं घन। इसमें लेंथ, ब्रेथ, सॉरी ये वाली ब्रेथ और ये वाली हाइट, लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों सेम होती है। लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों सेम होगी। कहने का मतलब हम क्या बोल सकते हैं, एक कोई भी बॉक्स ले लो, उसको हम अगर उसकी लेंथ, ब्रेथ, हाइट तीनों सेम है तो उसको हम क्यूब बोलेंगे, और बॉक्स में लेंथ, ब्रेथ, हाइट तीनों अलग अलग है तो उसको हम क्यूबॉइड बोलेंगे, घनाभ बोलेंगे। ये शेप है क्यूबॉइड का, ये वाली लेंथ, ठीक है, और ये वाली ब्रेथ और ये वाली हाइट, ये हो गया क्यूबॉइड। लेकिन लेंथ, ब्रेथ, हाइट तीनों सेम सेम होगी तो उसको हम क्यूब बोलेंगे, हिंदी में घन। और इसी एक और फिगर बना दे रहा हूं मैं, घनाभ। घनाभ में लेंथ, ब्रेथ, हाइट तीनों अलग अलग, ये लो, दोनों में थोड़ा थोड़ा क्या, बहुत सारा बहुत सारा अंतर दिख रहा होगा। ये लेंथ, ये ब्रेथ और हाइट, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। फॉर्मूले देखना है। अभी आयतन की जरूरत है तो मैं आयतन की बात कर रहा हूं। आयतन, आयतन मतलब होता है वॉल्यूम, क्योंकि टॉपिक ही हमारा है सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, chapter twelve, new NCERT, new NCERT, ठीक है। तो ये क्यूबॉइड और क्यूब दोनों का फिगर मैंने बना दिया। हिंदी में इसको घनाभ और इंग्लिश में क्यूबॉइड बोलते हैं। घन और घनाभ, क्यूब और क्यूबॉइड, दोनों में कोई डाउट है क्या दोनों फिगर में? अब मैं आयतन की बात कर रहा हूं तो आयतन का मतलब कि कोई ऐसा बर्तन ले लो या जिसको हम टाका बोल सकते हैं, गाय वाय पानी पीती है ना, खेतों में बना होता है, पानी डाल दो तो घन घन हो, वो आयतन हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा। उसमें पानी डाल दो तो आयतन हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा। क्लियर? तो एक है घन और एक है घनाभ। क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन को समझना, क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्योंकि थोड़ा घुमाया है। दो घन, अब यहाँ पर कितने घन लिए? दो, एक ये है और एक ये, एक और बना दूं क्या साइड में, ये लो, दो घन ले लिए, ठीक है, सेम सेम दो क्यूब ले लिए, जिसमें प्रत्येक का आयतन दिया है। इसका आयतन देकर रखा है 64 सेंटीमीटर का क्यूब, इसका आयतन 64 सेंटीमीटर का क्यूब। फॉर्मूला लिख देता हूं, आयतन का फॉर्मूला होता है ए क्यूब। अगर आयतन मतलब लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों सेम होती है, ए ए ए, ठीक, तीनों सेम होगी तो मैंने दो घन बना दिए, दोनों का आयतन कितना दिया है 64 64, चौसठ चौसठ सेंटीमीटर, दोनों का वॉल्यूम दिया है 64 सेंटीमीटर का स्क्वायर। के संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है। अब वो क्या किया, दोनों घन लिए, समझना, दोनों घन लिए, जैसे ये है, दोनों घन लिए, उनके संलग्न फलकों को मिला दिया, इसका आयतन इसका आयतन दोनों को ऐसा मिला दिया, उसका ठोस बनाया। ठीक है, क्वेश्चन सुनो फिर से कि दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन चौसठ सेंटीमीटर का क्यूब है के संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया है। इस प्रकार बने घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालो, इस प्रकार बने घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालो। ये वाला घन, ये वाला घन, दोनों की संलग्न फलकों मतलब उसके साइड को मिलाकर ऐसा मिला दिया, ठीक है, दोनों का वॉल्यूम था, दोनों को ऐसा मिला दिया, दोनों के वॉल्यूम को। और क्या बनाया गया है, संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया है जिसमें प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब यहां पर आ रहा है घनाभ, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल। पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, surface area, surface area of cuboid. Surface area होता है, मैं अभी लिख दे रहा हूं फिर समझाता हूं, two length breadth plus breadth height plus height और लेंथ। अब घनाभ के लिए घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल है, समझना इसको। ये घनाभ बन गया, दोनों आधे आधे, ये दोनों कलर दिख रहा, मान लो ये एक घन है, ये एक घन है, दोनों अलग अलग, दोनों को मिला दिया तो क्या बन गया, घनाभ, क्यूबॉइड बन गया। पूरा बॉक्स मान रहा हूं मैं, फॉर्मूला कैसे बना, हम जो रूम में बैठे हैं ना, ये क्यूबॉइडल है, ये घनाभाकार है। घनाभाकार है मतलब यहां से लेकर वहां तक लेंथ, यहां से लेकर इधर तक ब्रेथ, और यहां से लेकर यहां तक हाइट। ये हो गया क्यूबॉइड, घना, पूरे घनाभाकार रूम में बैठे हम, क्यूबॉइडल फॉर्म के एक रूम में बैठे हुए, ठीक है। तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए, पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब सरफेस एरिया, कैसे निकालोगे, कितने सरफेस, मैंने इसकी पूरी डिटेल नहीं कंप्लीट करी, डिटेल चेक करो, कितने सरफेस, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। कोई पूछेगा how many surfaces are there in cuboid, कितने पृष्ठ होते? छह। कितने सरफेस? छह सरफेस होते। तो सबका अलग अलग पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा ना, छह का निकालना पड़ेगा। कितने सरफेस का निकालना पड़ेगा? छह का। तो एक बात बताओ, जो पृष्ठीय क्षेत्रफल इसका होगा वही इसका होगा। कहने का मतलब इधर की दीवार जैसी है वैसी सामने की दीवार है, तो दो सेम हो गए। जितनी दीवार ये वाली है ऐसी वाली, उतनी सेम है इधर की। जो ऊपर का भाग है वो नीचे का भाग है, जो ऊपर का भाग है वो नीचे का भाग है। तो सरफेस एरिया का फॉर्मूला कैसे बनाया होगा हमने? फॉर्मूला बनाने के लिए देखो, इसी को मान लो, इसको लेंथ बोलो या फिर इसको, इसको चेक कर लो, यहां से यहां तक वो लेंथ, ब्रेथ और हाइट। तो जब हम नीचे का सरफेस एरिया निकालेंगे तो नीचे का surface area length into breadth, नीचे वाला लेंथ इंटू ब्रेथ, सेम ऊपर का भी आएगा तो उसमें एक लेंथ इंटू ब्रेथ और ऐड कर दो, प्लस ये वाला भाग, ये वाला ब्रेथ और हाइट, तो इसका सरफेस एरिया निकालना है तो लेंथ सॉरी ब्रेथ और हाइट, तो ये हो जाएगा हमारा ब्रेथ और हाइट, और ऐसा कि ऐसा सेम सामने वाला है तो ये भी क्या हो जाएगा ब्रेथ और हाइट। फॉर्मूला बना रहे हैं अपन तो। बचा कौन सा भाग है? ये वाला, इसमें क्या है लेंथ और हाइट। तो जब सरफेस एरिया निकालते हैं, जैसे रेक्टेंगल का एरिया होता है लेंथ और लेंथ इंटू ब्रेथ, वैसे सब भाग अलग अलग ऐसे निकालेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा लेंथ और ये क्या हो गया, तो ये हो गया लेंथ हाइट लेंथ हाइट अलग अलग। कितनी बार? Two L B, two B H, two L H. जमा कर लिखो, कैसे जमाओगे? L B H, length breadth, breadth height और हाइट लेंथ। तो two length breadth, breadth height और हाइट लेंथ, और ये फॉर्मूला मैंने वहां पर लिखा है सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड। बस ये कि लंबाई को एल बोला, इंग्लिश मीडियम वाले कंफ्यूज नहीं होना है ना, हिंदी वाले, लंबाई को एल, चौड़ाई को बी ब्रिथ और ऊंचाई को एच हाइट। तो फॉर्मूला बन गया टू, ऐसे लाइन से लिख लो और याद कर लो, L B H, two length breadth, breadth height और हाइट और लेंथ। इसमें कोई डाउट है क्या फॉर्मूले में? अब जो क्वेश्चन बोल रहा है उसको सुनो ध्यान से। क्वेश्चन बोल रहा है कि दो क्यूब, क्यूब लिए, उसके संलग्न फलकों को मिला दिया, तो इन दोनों को मिलाओगे तो ऐसा बन जाएगा क्या? थोड़ा अच्छे से बनेगा, बड़ा बन जाएगा वो सीधा, ठीक है। तो पहले हमको इसकी साइड पता होना चाहिए, ध्यान से सुनो। Find that surface area of cuboid, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल गिवन है इन टू क्यूब्स, दो घनों में 12.1 क्वेश्चन नंबर वन, दो घनों में आयतन, आयतन मतलब वॉल्यूम कितना दिया है 64 सेंटीमीटर का क्यूब। हमको पहले साइड पता होना चाहिए और घन का आयतन, ये लिखा आयतन, आयतन मतलब वॉल्यूम क्या होता है ए क्यूब। तो पहले आप साइड निकालो, साइड कैसे निकालोगे समझ में आ जाएगा यहाँ पर। वॉल्यूम ऑफ क्यूब, घन का आयतन ये हो जाएगा ए क्यूब, आयतन कितना है 64, ये क्या जाएगा ए क्यूब, इसको क्या लिख सकते हो 4 क्यूब, 64 को 4 का क्यूब लिख सकते हो, इक्वल ए क्यूब, क्यूब से क्यूब, ए इक्वल कितना आया 4 सेंटीमीटर। अब बताओ इसकी ब्रिथ, ब्रिथ कितनी, लेंथ कितनी 4, ब्रिथ कितनी और हाइट कितनी 4 सेंटीमीटर। इसमें भी 4 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर। और अब जब आप इसको मिला दोगे, सुनना ध्यान से, अब मैं इसको किससे, इससे बता देता हूं। इसकी लेंथ 4 मान लो, ब्रिथ 4 मान लो, हाइट 4 मान लो। इसमें भी लेंथ कितनी 4, ब्रिथ कितनी 4, हाइट कितनी। अब दोनों को मिलाने की बात कर रहा है क्वेश्चन। लेंथ बताओ 8, ब्रिथ बताओ 4, ऐसे थोड़ी ना जोड़ा है, ऐसे जोड़ा है ना भाई। लेंथ ब्रिथ हाइट तीनों same 4 4 4, length breadth height तीनों सेम 4 4 4। आप वो, वो बोला संलग्न फलकों को सामने से मिलाओ, सामने से मिलाया तो लेंथ कितनी 8, ब्रिथ कितनी और हाइट कितनी। हाइट ऐसी रहती जब बढ़ती, इधर से जोड़ते या इधर से ऐसे जोड़ते तब ब्रिथ बढ़ती, लेकिन बढ़ी क्या, सिर्फ चेंज क्या हुआ, लेंथ चेंज हुआ। तो आफ्टर ज्वाइनिंग, ये तो हमने आफ्टर ज्वाइनिंग किया है, आफ्टर ज्वाइनिंग मिलाने पर लेंथ कितनी 8, ब्रिथ कितनी 4 और हाइट कितनी, क्योंकि मिलाने पर वो खुद बोल रहा है कि क्यूबॉइड बनाए, मिलाने पर क्या बना क्यूबॉइड। उसने बोला ना जो क्यूबॉइड बना है, घनाभ बना है, उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालो, तो मिलाने पर बनेगा क्या क्यूबॉइड। क्यूबॉइड का फॉर्मूला मैंने बताया 2 लेंथ ब्रिथ, ब्रिथ हाइट और हाइट लेंथ। तो बने घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, बने घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो ये दोनों थे, दोनों को मिला दिया। तो सामने सामने से मिले ना, ऊपर से ऐसे थोड़ी ना रखा है, ऊपर से रखा था तो हाइट चेंज होती, सामने सामने रखा है तो सिर्फ चेंज क्या हुई है, लेंथ कितनी एट, ब्रिथ उतनी है, हाइट उतनी है, ऊपर रखते तो हाइट चेंज होती, सामने रखा तो चेंज क्या हुई, लेंथ। तो अब शेप लेंथ अलग हो गई, ब्रिथ और हाइट सेम है, तो जब चीजें अलग अलग हो जाती है तो क्या बन जाता है वो, घनाभ। घनाभ मतलब क्यूबॉइड। हमको निकालना क्या है, surface area of, surface area of cuboid, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल। टू, लेंथ कितनी एट, ब्रिथ फोर, ब्रिथ कितनी फोर, हाइट कितनी, हाइट कितनी और लेंथ कितनी है, सॉल्व कर ले। टू एट फोर जा थर्टी फोर, थर्टी टू, फोर फोर जा सिक्सटीन, एट फोर जा बत्तीस और बत्तीस चौसठ और सोलह अस्सी, कितना आ जाएगा वन सिक्सटी सेंटीमीटर का स्क्वायर। चेक करो और मेरे को बताओ समझ में आया कि नहीं आया। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट 12.1 आ गया समझ में, चेक करो आंसर। 12.1 क्वेश्चन सेकंड। अब इसमें दो टॉपिक आए तो पहले दोनों के फॉर्मूले लिख लो। एक है फॉर्मूला हेमीस्फीयर, तो हेमीस्फीयर से पहले स्फीयर देख लो, गोला, ठीक है। इसमें फॉर्मूला बनेगा गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर, ये होता है फोर पाई आर स्क्वायर. पहला स्फीयर है। सेकंड टॉपिक आएगा, अच्छा इसका वॉल्यूम भी लिख लो, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, गोले का आयतन, गोले का आयतन होता है four by three pi r cube, four by three pi r cube, formula याद रखना। अब सेकंड टॉपिक है हेमीस्फीयर, हेमीस्फीयर अर्ध गोला। तो अर्ध गोले के फॉर्मूला कैसे बनते देखो, आधा गोला, अभी फॉर्मूला क्या बना, हमने क्या किया, आ, कोई भी कुछ भी मान लो, इसको बॉल मान लो, वो स्माइली वाली, उसको काट दो, तो आधा जो दिख रहा है ना सामने, जैसे इसको काटा जो दिख रहा है सामने, वो हुआ अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, surface area of hemisphere, surface area of hemisphere. तो आप इसको आधा करो, ध्यान से सुनो पहले, उसके बाद बोलना आगे। इसको आधा कर दो, तो इसको आधा कर दिया क्योंकि आधा गोला हो गया, फोर पाई आर स्क्वायर. अब मैं क्या लिख रहा हूं यहां पर, total surface area, total surface area of hemisphere, formula बन रहा है हेमीस्फीयर, अर्धगोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, आधे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये आधे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल है जिसको फोर पाई आर एम से क्या करना था, टू पाई आर स्क्वायर, आधे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। और ये है आधे गोले का टोटल सरफेस एरिया। और टोटल में क्या आएगा, ऊपर का जो ऊपर का हिस्सा दिख रहा है ना कटा हुआ, उसको भी निकालना है, उसको भी मेजर करना है। तो वो क्या हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर में ऊपर वाला कैसा है, गोला मतलब इस, सर्किल है, वृत्त है, तो ऊपर वाला मिला लेंगे तो ऊपर वाला क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, वृत्त का क्षेत्रफल। पढ़ा है ना ये हमने, वृत्त का क्षेत्रफल, area of circle, area of circle, वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो ऊपर वाले भाग को ऐड कर देना है, तो टोटल सरफेस एरिया वाला जब फॉर्मूला यूज करना हो तो थ्री पाई आर स्क्वायर. तो दो फॉर्मूला यहाँ से बने। और volume of hemisphere, volume of hemisphere, अर्धगोले का आयतन, अर्धगोले का आयतन, अर्धगोले का आयतन volume of hemisphere four by three pi r cube, उसको आधा कर दो तो क्या जाएगा, two by three pi r cube. तो एक फॉर्मूला एक फॉर्मूला है। अभी एक और फिगर बचा हुआ है, इसमें सिलेंडर आया है, सिलेंडर भी बताता हूँ। दोनों में फॉर्मूले में कोई दिक्कत है नहीं है, तो तुम दोनों फॉर्मूले लिखो। अभी सिलेंडर बताए, सिलेंडर का फॉर्मूला बनाता हूँ, फिर क्वेश्चन नंबर सेकंड करेंगे। क्लियर? लिखो। टॉपिक समझ में आ गया दोनों, स्फीयर और हेमिस्फीयर। अभी एक है सिलेंडर, बेलन, ठीक है, ये वाला भाग भी गोलाकार, सॉरी वृत्ताकार, वृत्त मतलब सर्कुलर, रेडियस, ये भी रेडियस, ठीक है, रोड रोलर देखा सामने का हिस्सा, ये वाला भाग वृत्ताकार, ये भी वृत्ताकार, ये हाइट। अब एक बात बताओ, फॉर्मूला बनाना सीखो। पहला फॉर्मूला है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय मतलब curved surface area, curved surface area, curved surface area.
<coughs> कर्व्ड सरफेस एरिया का मतलब ये होता है कि आप इतनी जगह पे पेंट कर दो बार बार। पेंट, कर्व्ड सरफेस एरिया का मतलब बता रहा हूं मैं, ठीक है। पेंट कर दो ये पूरे बार बार, ना इधर ना इधर, पूरा बार बार बार, ठीक है। अच्छा बताओ, अगर एक बार ऐसे पेंट करोगे तो क्या होगा? परिधि बनेगी, वृत्त की परिधि, सरकमफेरेंस बनेगी, यहां से यहां तक। फॉर्मूला बनाना सिखा रहा हूं, सरकमफेरेंस बनी, और जबकि पेंट हमको पूरे भाग में करना है, ठीक है। तो टू पाई आर और एच हाइट तक सरकमफेरेंस बनाना, एच हाइट तक, तो क्या हो जाएगा? टू पाई आर एच। बहुत बढ़िया। अभी total surface area, total surface area of cylinder, बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब जब अभी पेंट कहां कहां किया बार बार, अब जब टोटल सरफेस एरिया निकाल रहे तो पेंट कहां करेंगे? अंदर नहीं, ऊपर ढक्कन लगा दो, इधर ढक्कन लगा दो, कैप पैक कर दो और फिर पेंट करो। तो हमने जब इधर इधर पेंट कर दिया तो क्या निकाला? टू पाई आर एच, यही निकाला। अब एक बार यहां करेंगे, एक बार यहां करेंगे तो भाग कैसा है? वृत्ताकार, वृत्त के आकार का है, सर्कुलर है, तो पाई आर स्क्वायर होता है। कितने पाई आर स्क्वायर? एक पाई आर स्क्वायर, दो पाई आर, कितने pi r square? Two pi r square. Common निकाल लो, क्या क्या कॉमन है? Two pi r, two pi r common, क्या बचा? एच, एक एच प्लस एक आर, फॉर्मूला बन गया two pi r h plus r या आर प्लस एच, जैसे लिखना है, ये फॉर्मूला बन गया two pi r r plus h. अब सुनना दूसरा, एक फॉर्मूला बनेगा आयतन का। आयतन मतलब वॉल्यूम, तो वॉल्यूम का मतलब क्या होता है? ऐसे भाग में पानी डाल दो, तो घर में सिलेंडर टंकी होती है ना, सिलेंडर पर मत जाओ, टंकी पर जाओ, स्टील की टंकी होती, इतना पानी डालो कि तली में चिपके, तल मतलब बेस में आए, थोड़ा सा पानी डाला, बेस में आया, बेस क्या हो गया उसका? वृत्ताकार, तो पूरे सर, पूरा ऐसा फैल गया पानी, ऐसे बेस में पूरा पानी फैल गया, तो हमने क्या निकाला? वृत्त का क्षेत्रफल। भाई पानी अगर हम डालेंगे ऐसे टंकी में तो नीचे बेस बेस में चिपक जाएगा, तो वृत्त का क्षेत्रफल लगा लो। वृत्त का क्षेत्रफल होता क्या है? Pi r square, area of circle. लेकिन हमको करना क्या है? वॉल्यूम का मतलब पानी डालते रहो डालते रहो, कहां तक? एच ऊंचाई तक। तो फॉर्मूला क्या बन गया? Pi r square h. Formula क्या बन गया? Pi r square h. यहाँ पर सरकमफेरेंस में एच का इंटू किया, यहाँ पर सर्किल के एरिया में एच का इंटू किया, तो पाई आर स्क्वायर एच. ये सिलेंडर के तीनों फॉर्मूले। अब फॉर्मूले जब याद नहीं आएंगे तो सोचना मैंने क्या बताया था, एक बार याद आ जाएगा, ठीक है। ये फॉर्मूले अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसको भी लिखो फिर क्वेश्चन सेकंड करते हैं।